आज मैं आपको बताऊंगा कि WhatsApp पर QR code के द्वारा आप किसी भी contact को कैसे add कर सकते हो और इसके साथ ये भी बताऊंगा कि आपका खुद का जो WhatsApp contact है जो आपका खुद का है उसका QR code आप कैसे दूसरे लोगों को share कर सकते हो ताकि वो भी आपके बीना contact नमर के आपका QR code को scan करके आपके नमर को add कर सकें बहुत important ये चीज है WhatsApp का और इसके बारे में आपको जानना बहुत ही अत्यंत जरूरी है दोस्तो ठीक है क्योंकि जब आप किसी WhatsApp contact को अपने mobile में save करते हो नमबर डालते हो नाम लिखते हो तब जाके WhatsApp में वो save होता है लेकिन बहुत अच्छा ये तरीका ये है कि simple सा एक QR code scan कीजिए automatically वो save हो जाएगा तो इससे बढ़िया और क्या हो सकता है तो यही चीज में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ यह सुरू करते हैं उससे पहले आपको जो है WhatsApp को यहां से open करना है open हो जाएगा screen इस तरह का आपको दिखेगा यहां पर जो है तीन बिंदू है जिसको मीनू भी कहा जाता है इसको क्लिक कर दीजिए उसके बाद आप setting को यहां पर क्लिक कर दीजिए इसके बाद आप देखो यहां पर एक आपको आपके नाम के सामने जो है एक QR कोड का एक link मतलब की image दिखाई दे रहा है आइकन दिखाई दे रहा है इसके उपर में आपको क्लिक करना है आप जो क्लिक करोगे तो आपके खुद का contact का जो है यह QR कोड यहां पर दिखाई देगा मैंने इसको hide इसलिए किया है ताकि इसका गलत कोई उपयोग ना कर सके तो आपको इस तरह का अपना खुद का QR कोड दिखाई देगा अब यह QR कोड का जो image फाइल है इसको आप share कर स आएगा ठीक है automatically आपको अपना number देने की भी कोई जरूरत नहीं है यह तो आपका QR कोड हो गया इसको आप share कर सकते हो लेकिन किसी दूसरे का QR कोड जो है आप कैसे scan करोगे अपने mobile में save करने के लिए उसका contact इसके लिए आपको क्या करना है यहां पर देखिए एक scan code का option दि जो है यहां पर save कर सकते हो QR कोड के दौरा तो हम इसके उपर में QR कोड के उपर में क्लिक करेंगे इस तरह का screen आजाएगा आपको WhatsApp से scan करने का जो है option मिलेगा यहां पापने camera WhatsApp के camera से आप scan कर पाओगे simple था mobile थे तो किसी का भी इसके जो है आप scan कर लिजिए उनके mobile में हो च कोड का यह कहीं poster में लगा हो या फिर उनके mobile में हो उसको आसानी से अपने WhatsApp के camera से आप scan जैसे ही करोगे उनका number आपके mobile में save हो जाएगा ठीक है तो यह आपका एक तरीका हो गया अब दूसरा तरीका मैं बता दूँ माल लीजिए कोई किसी आपके friend का दोस्त का QR कोड का एक scan image आपके mobile में save है उसको कैसे करोगे ठीक है यह तो आप camera से live scan कर सकते हो लेकिन live नहीं माल लीजिए आपके mobile के gallery में एक दोस्त का QR कोड है तो उसके लिए क्या करना है आपको यहाँ पर देखिए नीचे में एक आपको icon दिखाई दे रहा है इसको click करने के बाद सीधे आप आप जो है अपने gallery में चले जाओगे image gallery में ठीक है इसके उपर में click करना है और फिर जो है image gallery में जब जाओगे तो अपना photo आप choose कर लो जो भी आपको आपके दोस्त थे या आपके family member थे उसका जो भी scan code है keyword code WhatsApp वाला उसको यहाँ से आप select जैसे ही करोगे उनका number save हो live भी आपने कर लिया और उनका contact अगर जो आपके mobile gallery में अगर उनका photo है keyword code का तो उससे भी कर लिया आपने इसा करने से दोस्तों बहुत आपका जो है समय जो है बहुत यहाँ पर बच जाता है और आसानी से जो है आप किसी का भी contact जो है यहाँ पर save कर सकते हो जो है बहुत सारा काम जो है QR code के द्वारा ही हो रहा है तो WhatsApp में नया यह update आया है जिससे आपका बहुत सारा काम असान हो जाता है समय बसता है धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं हम लोग next वीडियो में